नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Manish, आप देख रहे हैं Cloud Techy. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं अपने Excel शीट में यूज़र पैनल कैसे बनाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देख लीजिए, हमने Excel शीट पहले से ओपन कर रखा है और हमें क्या करना है, सिंपली पहले हम यूज़र नेम बनाते हैं। यहाँ पे यूज़र चलिए हम आप चलिए हम Excel शीट पे आ गए और हम यूज़र क्रिएट कर लेते हैं पहले। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कॉलम में, फर्स्ट कॉलम में टाइप करते हैं user name, then second column में हम लिखेंगे पासकोड, और यूज़र हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं, नाम डाल देते हैं राहुल। पासवर्ड हम यहाँ पे दे देते हैं एक दो तीन चार, सैंपल के लिए कोई भी पासवर्ड आप रख सकते हैं। दूसरा यूज़र हम क्रिएट करते हैं संजय, संजय के नाम से, और पासवर्ड भी हम कुछ भी रख सकते हैं, फाइव सिक्स सेवन एट कर देते हैं। तीसरा यूज़र हम बनाते हैं यहाँ पे सूरज के नाम से, ये लीजिए सूरज बना दिया। पासवर्ड हम यहाँ पे रखते हैं नाइन वन ज़ीरो वन, और फोर्थ यूज़र हम बनाते हैं हैरी के नाम से, हैरी, और पासवर्ड रखेंगे one two one three. Simple password रखिए जो आपको इजीली याद हो जाए। और एक और यूज़र बना लेते हैं संतोष के नाम से, संतोष बना लिया और पासवर्ड भी रख दिया हमने डबल फाइव टू ज़ीरो। गाइस एक और हम यहाँ पे कॉलम बनाते हैं, यहाँ पे देख लीजिए आप, करंट यूज़र बना देते हैं यहाँ पे, करंट यूज़र हो गया। दूसरे कॉलम में हम रख लेते हैं पासकोड रख लेते हैं। थर्ड कॉलम में रखते हैं लॉगिन पासकोड। आप देख ले देख लीजिए यहाँ पे हमने तीन कॉलम बनाया। थोड़ा कॉलम हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं कि आपको देखने में इजी, बहुत ही आसानी होगी। देखिए हमने ये बना लिया, थोड़ा सा कॉलम इसका भी हम बड़ा कर लेते हैं यूज़र नेम का।
ये देखिए, हमने सिंपल सा एक्सेल शीट में हमने ये डेटा फीड कर दिया है। सबसे पहले हमें डेवलपर मोड में जाना है। डेवलपर ऑप्शन आपको इनेबल करने के लिए गाइज आपको यहाँ पे फाइल में जाना है। पहले फाइल में जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन में जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद देखिए यहाँ पे कस्टमाइज रिबन है। कस्टमाइज रिबन के अंदर जाने के बाद आपको राइट हैंड में, आपके राइट हैंड जो रिबन्स है कस्टमाइज रिबन्स, उसके अंदर आपको एक डेवलपर का ऑप्शन मिल जाएगा जो बाय डिफ़ॉल्ट ये डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं होता है। तो हम क्या करेंगे इसमें, हम इसको मैनुअली इनेबल करते हैं, डेवलपर मोड में जाते हैं। ओके किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ व्यू के बगल में हमारा डेवलपर ऑप्शन हमारे पास आ गया है। तो सिंपली हमें डेवलपर के अंदर जाना है और यहाँ पे विजुअल बेसिस के अंदर जाना है। विजुअल, विजुअल बेसिक के अंदर आने के बाद हमें क्या करना है, इंसर्ट करना है एक फॉर्म। हमने एक फॉर्म ले लिया यहाँ से। इस फॉर्म का गाइज काम क्या है कि हम एक फॉर्म डिजाइन कर रहे हैं जिसके अंदर लॉगिन आईडी होगा, पासवर्ड होगा, उसके बाद से यहाँ पे लॉगिन करने का क्रेडेंशियल भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो हम दो, तीन चार बटन लेकर के एक फॉर्म डिजाइन करेंगे माइक्रोसॉफ्ट विजुअल बेसिस के अंदर, ठीक है। तो देखिए गाइस यहाँ पे लेबल है, हमें लेबल लेना पड़ेगा। पहला लेबल हमने ये ले लिया है, ठीक है। फिर से मैं दोबारा से एक और लेबल ले लेता हूँ, या कंट्रोल करके ना दोबारा से आप कंट्रोल बटन दबा के आप दोबारा से ऐसे कॉपी, एज ए सिंपली कॉपी कर सकते हैं लेबल को। कितना भी लेबल आपको बनाना है, जैसे कि आप जितना फॉर्म डिजाइन करना चाहते हैं उस तरह का आप कंट्रोल और आप माउस से थोड़ा नीचे करेंगे तो कॉपी होते जाएगा उसमें। तो हमने क्या करना है, हमें लेवल वन ले लिया है। लेवल वन के हम प्रॉपर्टीज़ पर जाते हैं और इसका नाम चेंज करते हैं। पहले हम कैप्शन देखिए यहाँ पे कैप्शन है, कैप्शन में नाम चेंज होता है। यहाँ पे हम लिखेंगे यहाँ पे यूज़र, यहाँ पे हम लिखेंगे यूज़र नेम, ठीक है। हमने यूज़र नेम ले लिया यहाँ से। देखिए हम जैसे ही यहाँ पे कैप्शन में नाम, नाम चेंज किया, यहाँ पे यूज़र नेम आ गया। दोबारा से हम दूसरा वाला जो लेबल है उसका भी हम कैप्शन चेंज करेंगे और लिखेंगे यहाँ पे पासकोड। यहाँ पे पासकोड हमने एंटर किया और देखिए पासवर्ड जैसा ही नाम हमने चेंज किया, यहाँ पे आपके फॉर्म वन में आपको दिख गया यहाँ पे यूज़र नेम एंड पासवर्ड। अब हमें क्या करना है, यूज़र नेम ले लिया और पासवर्ड ले लिया। यूज़र नेम डालने के लिए हमारे पास एक टेक्स्ट बॉक्स होना चाहिए जिसमें हम अपना यूज़र नेम एंटर करेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि मेरा नाम Manish है, तो Manish और Manish का पासवर्ड हमें यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स में एंटर करने के लिए हमारे पास टेक्स्ट बॉक्स होना चाहिए। तो हम यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स के लिए यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स ले लिया, हम उठा लिए यहाँ से, ठीक है। एक और टेक्स्ट बॉक्स हमने यहाँ से ले लेते हैं।
दो ले लिया हमने। थोड़ा सा इसको डिज़ाइन ठीक कर लेते हैं। देखिए तो टेक्स्ट बॉक्स पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, सिंपली टेक्स्ट बॉक्स का नाम चेंज करेंगे हम पहले। हम इसको नाम कर देते हैं, इसका जो नाम है टेक्स्ट बॉक्स को T E X T X T text user कर देते हैं। टेक्स्ट यूज़र, टेक्स्ट यूज़र इसलिए कर रहे हैं कि जो हम नाम एंटर करेंगे वो डेफिनेटली यूज़र ही होता है, तो यूज़र हम करेंगे उसमें, ठीक है। और सेकंड वाले में हम करेंगे टेक्स्ट पासवर्ड, जिसमें हम पासवर्ड हम पुट करेंगे उसमें, उसको हम टेक्स्ट पासवर्ड के नाम से इसके नाम चेंज करते हैं। तो हम सिंपली टेक्स्ट पासवर्ड ले लिया, टेक्स्ट पासकोड ले लेते हैं। ये लीजिए, हम टेक्स्ट पासकोड इसका नाम चेंज कर दिया हमने। अब यहाँ पे क्लिक करके एक बार देख लेंगे हम यहाँ पे टेक्स्ट, यहाँ पे देख लीजिए आप, टेक्स्ट पासकोड हमने ले लिया। अब हमें क्या करना है कि हमारे पास नाम भी आ गया, पासकोड के यहाँ पासकोड भी आ गया, नेम भी आ गया, और यहाँ पे फिल करने का हमारे पास एक कॉलम भी बन गया, और यहाँ पे पासवर्ड डालने के भी हमारे पास कौन, बट हमें लॉगिन करने के लिए एक बटन चाहिए ना, तो हमें एक बटन लगाना पड़ेगा यहाँ पे लॉगिन के लिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कमांड बटन लगाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ से एक सिंपली हमने कमांड बटन लगाया, और कमांड बटन के प्रॉपर्टीज़ पे जाने के बाद देखिए हम यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ के अंदर जा रहे हैं। पहले इसका हम नाम चेंज, चेंज कर देते हैं, सी एम डी लॉगिन कर देते हैं। पहले सी एम डी लॉगिन कर देते हैं, और कैप्शन में भी इसका नाम हम चेंज करेंगे। जो कमांड बटन वन लिखा हुआ है उसको हम नाम सिंपली चेंज करते हैं लॉगिन। देखिए गाइस, यहाँ पे हमारा फॉर्म बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं हमारे पास नेम भी आ गया है, पासकोड का भी ऑप्शन आ गया है और लॉगिन का भी ऑप्शन आ गया है। तो थोड़ा सा मैं और थोड़ा सा ठीक कर देते हैं इसको, थोड़ा पासकोड है इसको इधर कर देते हैं, मतलब कि आप अपने अकॉर्डिंग फॉर्म को डिज़ाइन कर सकते हैं। अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें विजुअल बेसिक के अंदर जाना पड़ेगा। तो जाने के लिए हम क्या करेंगे, डबल क्लिक करेंगे लॉगिन के अंदर। तो गाइस देखिए हमारे पास ये लॉगिन, लॉगिन करने के बाद ये हम विजुअल बेसिस के अंदर आ गए, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले मैं आपको कमांड में आपको बता देता हूँ। मैंने सारे कमांड लिख के रखे हुए हैं, तो मैं आपको सिंपली बता दूँ, और ये सारे कमांड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आपको दे भी दूंगा, वहाँ से आप बिल्कुल कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे dim W S as a worksheet, ठीक है, हमने लिया हुआ है, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम वर्कशीट का नाम सेट करेंगे। पहले हम इसकी जो वेरिएबल है उसको हम चेंज करते हैं, ठीक है। तो वेरिएबल चेंज करने का कमांड है set W S is equal to अब इसका जो वर्कशीट है उसका हम नाम चेंज करेंगे, तो उसका नाम रखते हैं हम sheet one, worksheet one, sheet one. अब ये सीट वन क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सीट वन जो हमने एक्सेल शीट यहाँ पे खोला हुआ है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सीट वन लिखा हुआ है। यही हमारा वहाँ पे नाम चेंज करना है, जो वर्क शीट लिखा हुआ है जहाँ पे, उसको सीट वन करना है। तो चलिए हम दोबारा से विजुअल बेसिक में चलते हैं और एंटर प्रेस करते हैं, ठीक है। फिर हमें एक और कमांड यहाँ पे मैं आपको यूज़ करता हूँ, ये कमांड, ठीक है, W V W S dot range F two value is equal to me dot text user dot value, ठीक है। मैं इस कमांड का मतलब आपको समझा देता हूँ। एफ टू जो हमने यूज़ किया हुआ है वो एफ टू क्या है, आपका करंट यूज़र है। जैसे अब मैं आपको एक्सेल शीट में दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ पे करंट यूज़र है, आप पार्टी का नाम बोल सकते हैं या करंट यूज़र बोल सकते हैं। जैसे मैंने राहुल पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एफ टू जो इसका सेल नंबर है एफ टू, उसको हमने यूज़ किया हुआ है यहाँ पे, एफ टू हो गया। और जो टेक्स्ट यूज़र का, ये टेक्स्ट यूज़र बोल सकते हैं इसको, टेक्स्ट यूज़र का जो वैल्यू है सेल नंबर एफ टू, उसको हमने यहाँ पे यूज़ किया है। अब सिंपली हम क्या करेंगे, फिर से वही कमांड यूज़ करेंगे, W S dot range F H two, sorry H two use करेंगे। और मैं एच टू का मतलब आपको समझा दूँगा, अभी मैं कमांड एक बार यहाँ पे लिख देता हूँ, जो इसकी कोडिंग है मैं एक बार कोडिंग करके मैं आपको सिंपली समझा दूँगा आपको। Value is equal to me dot T X T passcode dot value. देखिए ये ए एच टू है, ये पासकोड हमने पासकोड एक्सेल शीट में कौन सा सेल में दिए हुए हैं ये हम दिखा देता हूँ आपको। ये पासकोड यहाँ पे हमने दिया हुआ है, यहाँ पे ये लॉगिंग पासकोड जो हमने दिया हुआ है ये एच टू में है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे एच टू वाले जो कॉलम है वहाँ पे जो सेल नंबर पकड़ रहा है ये एच टू लिखा हुआ है, तो हमने एच टू यहाँ से ले लिया है। तो एक बार हम इसको रन करके आपको दिखा भी देता हूँ। जैसे मैं इसको रन करूँगा ये आपका ऐसे लॉगिन आईडी और पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा आपके पास में। तो फिलहाल मैं इसको बंद कर देता हूँ।
ठीक है, इसके बाद क्या करना पड़ेगा आपको, इसके बाद आपको एक ना यहाँ पे यूज करना पड़ेगा इफ लुकअप कमांड। ठीक है, ये जो, ये जो इफ एरर, इफ एरर अभी लुकअप यूज़ करते हैं, जैसे कि मान के चलिए कि आपका कोई, आपने पासवर्ड डाला है यहाँ पे, तो बहुत बड़ा मैसेज ना आकर के एक आपका फॉल्स और आपका जो ट्रू है वो आपको मैसेज यहाँ पर डिस्प्ले करे। जैसे मान के चलिए कि मैंने यहाँ पे राहुल लिख दिया, यहाँ पे एंटर किया, देखिए यहाँ पे पासकोड इसका शो कर दिया। दैट मीन्स कि ये राहुल का एक्चुअल पासवर्ड है। अगर मैं राहुल के जगह कोई और नाम लिखता हूँ तो देखिए यहाँ पे फॉल्स शो कर रहा है। ठीक है, तो बेसिकली इसका यूज़ यही है। मैं आपको कमांड मैंने बता देता हूँ, ये है आपका command is equal to is equal to if error, यानी कि अगर एरर आता है वी लुकअप यूज़ करेंगे, एफ टू ये जो मैंने यूज़ किया है, एफ टू ये आपका राहुल है यूजर्स जो हमने एफ टू यूज़ किया है, एफ टू यूज़ किया है, फिर ए टू और A two column B seven, मतलब कि जैसे मैं इस कर्सर ले जाता हूँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे राहुल से लेकर के संतोष, मतलब कि बी सेवन वाले जो कॉलम है वो हमने सेलेक्ट किया है, तो वो ऑप्शन यहाँ पे आ जाए। फिर आप टू हमने वहाँ पे यूज़ किया, टू क्या है, राहुल के बगल में जो पासकोड है, जो पासकोड लिखा हुआ है वो कॉलम नंबर टू में है, उसको हमने यूज़ किया है, तो उसका जो टू वैल्यू है यहाँ पे हमने वैल्यू डाल दी है। ठीक है, उसके बाद फॉल्स हमने लिखा है। ये कमांड है, आप कॉपी कर सकते हैं, ये सारे कमांड मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल चलते हैं हम फिर से दोबारा से अपने विजुअल बेसिस के अंदर जाते हैं। एक बार फिर हम विजुअल बेसिस के अंदर चलते हैं जहाँ पर हमने कोड ख़त्म किया था। उसके बाद हम इफ फंक्शन स्टार्ट करेंगे। अगर मान लीजिए कि लॉगिन और पासवर्ड मैच करता है तो अभी तभी लॉगिन होगा, इसलिए इफ फंक्शन यूज़ करते हैं। तो चलिए कमांड यूज़ करते हैं। ये कोड है इसका इफ वाज, ये हमारा रेंज है एच टू। एच टू आप समझ सकते हैं कि एच टू मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ, ये रहा आपका एच टू यानी कि लॉगिन पासवर्ड और करंट यूजर दोनों से अगर मैच करता है तभी आप उससे लॉगिन कर पाएंगे। ठीक है, तो दोबारा से हम इसके अंदर आ गए। उसके बाद से हमें क्या करना है, ये जो ग्रेटर देन लगाना है, ये ग्रेटर देन का बताता हूँ आपको कि क्या यूज होता है इस ग्रेटर देन का।
अगर मतलब कि ग्रेटर देन का मतलब है अगर मैच ना करे तो यहाँ पे फिर से एक रेंज देंगे। अगर मैच नहीं करता है तो हम क्या करेंगे, अगर मैच नहीं करता है तो हमने ये रेंज दे दिया जी टू का, रेंज दे दिया हमने जी टू जो आपका पासवर्ड है ये जी टू का, मतलब कि ये जो लॉगिंग है और ये पासवर्ड है दोनों मैच नहीं करता है तो क्या होगा उसके बाद से। उसके बाद से हम सिंपली एक और कोड यूज़ करेंगे। चलिए हमने ये कोड यूज़ कर लिया है, जो मैसेज बॉक्स में हाई लिखा है। उसके बाद से ये जो कोड आप यूज़ सकते हैं N W S dot range F two, F two का आपको पता ही है क्या है, यूजर्स हैं, जो पार्टी का नाम है एफ टू है। और जब मान लीजिए कि पार्टी है या यूजर्स है गलत एंटर करता है तो आप ये जो है मैसेज है उसको डिस्प्ले होएगा, मतलब कि you are entered wrong password, ठीक है। तो बेसिकली इसका यही है, इफ़ यूजर्स रॉन्ग पासवर्ड देता है मतलब डालता है तो आपके पास में इस टाइप का ये मैसेज आपको शो करेगा इस पर। चलते हैं तीसरे कोड की तरफ। चलिए हम तीसरे कोड को यहाँ पे लिख रहे हैं, एल्स, एल्स इफ, अगर कोई सही पासवर्ड डालता है, सही यूजर आईडी और पासवर्ड डालता है तो क्या होगा। अगर कोई सही पासवर्ड डाल रहा है, यहाँ पे यूजर नेम डाला और सही पासवर्ड डाला, तो उसको आप किस टाइप के मैसेज डिस्प्ले कराना चाहते हैं, इस कोड में आपको यही लिखने वाला है। जैसे कि मान चलिए ये वाला कॉपी मैंने कर लिया, इसका ऊपर वाला जो है आ, मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे उसी को पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं थोड़ा एडिट कर देता हूँ यहाँ पे you are successfully logging, okay. तो जैसे ही वो लॉगिंग करेगा इस टाइप का मैसेज उसके पास आएगा कि यू आर सक्सेसफुल लॉगिंग। चलिए उसके बाद हम क्या करते हैं कि इसको अपलोड अनलोड भी करते हैं, मतलब कि वो जो फॉर्म है उसको अनलोड करते हैं इस पर, ठीक है। जो फॉर्म हमने डिज़ाइन किया था उसको अनलोड करते हैं, तो उसका सिंपली इसका जो कोड है अनलोड मी, ओके। उसके बाद से हम इसको बंद करेंगे, इंड इफ से इसको बंद करेंगे, मतलब कि कोई भी कोड आप लिखते हो तो आपको बंद करना पड़ेगा।
इंड से, ठीक है। इसको हमने बंद कर दिया और एक बार हम इसको जो कोड है हम एक बार रन करके देख लेते हैं कि सही से काम कर भी रहा है या नहीं कर रहा है। तो रन पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे हम आ गए। अगर मान के चलिए कि मैंने संजय, संजय हमारा है, ये संजय यूज़र है और इसका पासवर्ड है, तो मैं संजय यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ S A N J Y Sanjay, और पासवर्ड मैंने लिखा है इसका फाइव सिक्स सेवन एट। अगर मैं गलत पासवर्ड लिख रहा हूँ यहाँ पे सेवन एट नाइन किया मैंने, क्योंकि मेरे को आपको दिखाना है कि एक्चुअल में इसका काम कैसे होता है, मतलब कि आपने जो कोड लिखा हुआ है, जो प्रोग्राम किया है आपने, वो किस तरह से काम कर रहा है, ठीक है। तो मैंने seven five six seven eight nine मैंने यहाँ पे टाइप किया और जैसे ही मैंने लॉगिन पे क्लिक किया तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है hi Sanjay you are entered wrong password. That means कि आपने गलत पासवर्ड यहाँ पे एंटर किया है। तो ये मैसेज आपने वहाँ पे लिखा था, जो कोड आपने जो माइक्रोसॉफ्ट का जो विजुअल बेसिक था उसके अंदर जो आपने कोड लिखा था ये कि you are entered wrong password, वो यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो रहा है। अब मैं चलता हूँ यहाँ पे सही पासवर्ड कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे जही जैसे ही मैंने सही पासवर्ड लिखा है तो आपको यहाँ पे शो कर गया, यहाँ पे यहाँ पे सक्सेसफुली आपको मैसेज दिख गया यहाँ पे कि hi Sanjay you are successfully logging. Guys ये है इसका बेसिकली बनाने का जो लॉगिन लॉगिन आईडी और पासवर्ड का पैनल है, उसको बनाने का यही एक कोडि, कोडिंग किया जाता है, ऐसे ही कोडिंग किया जाता है। आप भी आप इजीली बना सकते हो। मैंने सारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये सारे जो कोड है मैं कॉपी पेस्ट कर दूंगा। आप अपने अकॉर्डिंग आप सिंपली आप कोड का जो है सेल नंबर चेंज करना और बाकी चीज़ें आप देख लेना, यूज़र नेम पासवर्ड वगैरह जो भी है वो चेंज करके आप ऐसे ही बना सकते हैं बिल्कुल। और ये बहुत ही मतलब कि जो एक्सेल पे काम करता है और एक ही एक्सेल पे मल्टीपल लोग काम करते हैं, जैसे कि एक एक्सेल पे ये छः लोग काम, पांच लोग काम कर रहे हैं, पांच यूज़र्स हैं ये, अब पांच यूज़र्स काम कर रहे हैं। अब मान के चलिए कि पांचों यूज़र्स को आपने अलग-अलग पासवर्ड उसको बना के दिया हुआ है, कौन क्या काम कर रहा है, कौन किसके सेल में क्या चेंजेस कर दिया आपको पता नहीं चलेगा। इसलिए ये बहुत ही अच्छा है जो एक्सेल पे काम करता है, जो डेटा एंट्री का काम करवाते हैं उनके लिए बहुत ही बेनिफिट है ये। तो गाइज मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर बटन दबाएं ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।